Hey guys, welcome back. तो एक नई क्लास में आपका स्वागत है और आज हम लोग एस सी वर्मा और Irodov पे जो सॉल्यूशन की सीरीज स्टार्ट करनी थी उसी को स्टार्ट कर रहे हैं। और स्टार्ट हम लोग Irodov से कर रहे हैं। बेसिकली हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स शुरू कर रहे हैं आज। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के कुछ एक आधा प्रॉब्लम से शुरुआत करते हैं। तो एक तरह से जब शुरुआत हो जाएगी तो हम लोग धीरे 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 क्या करेंगे कि एस सी वर्मा और Irodov को साथ में लेकर के चलेंगे, ठीक है ना, जिससे कि दोनों बुक्स पे जो पकड़ हो वो मजबूत होते रहे आपके, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये Irodov की जो बुक आती है, फर्स्ट ऑफ ऑल जब problems in general physics I E Irodov, Arihant publication की अच्छी बुक है, ठीक है। तो इसी का जो पर्टिकुलर टॉपिक है इलेक्ट्रोडायनेमिक्स, बेसिकली हम लोग को इसमें क्या करना है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इलेक्ट्रोडायनेमिक्स जो है वो पूरी ब्रांच होती है, इसमें इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, मैग्नेटिज्म सब कुछ इंक्लूड होता है। बट फर्स्ट, फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के जो प्रॉब्लम है उनको स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है ना। तो फर्स्ट क्वेश्चन से अपन स्टार्ट करते हैं, मैं साथ में पढ़ता जाऊँगा और कोशिश करूँगा कि आपको दिखाने की भी कोशिश करूँ, ठीक है ना। एक काम और करूँगा कि अगर pdf मेरे पास देखना पड़ेगा, अवेलेबल होगा तो मैं pdf का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है ना, तो आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर लेना। चलो फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपको कुछ इस तरह से दिया हुआ है कि the calculate the ratio of electrostatics to gravitational interaction force between two electrons and two protons. आपसे बोल रहा है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है ना, आप दोनों के बारे में अच्छे से जानते होंगे कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होता है। तो दो इलेक्ट्रॉन्स के लिए और दो प्रोटॉन्स के लिए हमें इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और ग्रेविटेशनल फोर्स के रेशियो को कैलकुलेट करना है। और आपसे बोल रहा है at what value of specific charge Q by M of a particle would these forces become equal, ठीक है ना, in case of interaction of identical particles. दो जो पार्टिकल्स हों उनके लिए Q बाई एम का क्या रेशियो रखा जाए कि ये दोनों जो आपके फोर्सेस हैं वो इक्वल हो जाएं। तो फर्स्ट फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग फर्स्ट पार्ट को कवर करते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन है इनके केस में जो दोनों का रेशियो होता है उसको हम किस तरह से कैलकुलेट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल बुक में रख देता हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है कि आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो कि क्या होता है हमारे पास K Q one Q two by R square, ठीक है, और ग्रेविटेशनल फोर्स एफ जी, इनका रेशियो कैलकुलेट करना है। एक आसान सवाल थोड़ा सा शुरुआत करवाई इन लोगों ने, ठीक है, अपॉन आर स्क्वायर से शुरुआत करते हैं अपन। तो अगर हम बात करें कि इलेक्ट्रॉन के केस में क्या होगा, तो Q one is equal to Q two is equal to one point six into ten to power minus nineteen coulomb, ठीक है ना, इसको तो आप खुद भी कर सकते थे। और एम वन एम टू क्या रखेंगे, nine point one into ten to power minus thirty one K G, alright. G की वैल्यू आप जानते ही हैं six point seven ten to power minus eleven, ठीक है ना। के की वैल्यू आपको पता ही है। करना क्या simple, F E by F G, ये आपको कैलकुलेट करना। ध्यान से देखो क्या आएगा, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर मर जाएगा तो बचेगा क्या, के क्यू वन क्यू टू तो बराबर है Q square by G M square, ठीक है ना। कैलकुलेट करो क्या आ जाएगा, के के आप रख दोगे। अब देखो सॉल्व वॉल्व आप कर लेना, मैं आपको वैल्यूज रख के दे देता हूँ, आप बस आंसर निकालना आपका बचेगा, ठीक है ना। माइनस थर्टी वन, सॉरी क्या रख रहा हूँ, के की value nine into ten to power nine into Q square, Q square की वैल्यू यानी इसका square one point six into ten to power minus nineteen का स्क्वायर, ऑलराइट, अपॉन जी की value six point seven into ten to power minus thirty sorry minus eleven into M square यानी इसका स्क्वायर कर देंगे, क्या आ जाएगा nine point one into ten to power minus thirty one का स्क्वायर। अब करना क्या है आपको, ये रेशियो कैलकुलेट कर लेना खुद से, मैं कैलकुलेशन नहीं कर रहा हूँ, ठीक है ना। कैलकुलेशन आप खुद से करो, थोड़ा जोड़ घटाना गुणा भागा खुद से करोगे तो आपके लिए आसानी होगी, ठीक है। अब क्योंकि मुझे देखो पर्टिकुलर बात करी जाए तो आंसर मुझे याद नहीं, अब इसका कैलकुलेशन जो होगा अच्छा खासा कैलकुलेशन है, तो आप खुद से इसको करके देखेंगे, ठीक है। दूसरा आप काम क्या करेंगे इसमें, हमें करना ये है कि यही जो वैल्यू है ये प्रोटॉन के केस में निकालनी है। तो प्रोटॉन के केस में चेंज कितना हो जाएगा, केवल M one M two change जाएंगे। उसके केस में एम वन एम टू कितने होते हैं, एम वन इज इक्वल, ये इलेक्ट्रॉन के लिए था, ठीक है ना, और ये प्रोटॉन के लिए लिख रहे हैं अपन। प्रोटॉन के लिए जो एम वन एम टू लिखेंगे वो कितने होते हैं हमारे पास, one point six seven into ten to power minus twenty seven K G. तो अंतर कितना हो जाएगा यहाँ पर, कहाँ पर कहाँ पर कहाँ पर, यहाँ पर नाइन पॉइंट वन की जगह क्या कर देंगे वन पॉइंट सिक्स सेवन, और थर्टी वन की जगह क्या कर देंगे ट्वेंटी सेवन। तो वो आ जाएगा आपका दूसरा आंसर, ये आपका फर्स्ट आंसर आ जाएगा। और दूसरे आंसर में क्या हो जाएगा, आपको मैंने बोल दिया कि वहां पर आप, ये हम लोगों ने इलेक्ट्रॉन के लिए क्या आया था, जब प्रोटॉन के लिए F E by F G का रेशियो निकालेंगे, बस यहाँ पे आप थोड़ा सा चेंजमेंट कर लें, बात क्लियर है। तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन के जो एक पहला पार्ट था कि क्या हम इनका रेशियो किस तरह से निकालेंगे, वो आपका आंसर इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। इसका आंसर आप निकाल के मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ठीक है ना। और एक काम करूंगा कि इनके जो आंसर्स होंगे, सॉल्यूशन नहीं, आंसर्स जो होंगे उसको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि आप मिलान कर लें वहां से कि आपके आंसर सही आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, ठीक है ना। अब मैं यहाँ पे, मुझे याद होता है तो मैं डायरेक्ट लिख देता, ठीक है ना, कुछ इस तरह, चलो छोड़ो भी आ रहा हूँ, ठीक है ना, रेशियो आप इसको निकालेंगे, ठीक। अब आगे आपसे बोल क्या रहा था कि आइडेंटिकल पार्टिकल्स हों उनके लिए एफ ई और एफ जी की वैल्यू जो हो उनको अपन सेम आ जाए, ऐसा क्यू बाई एम सेलेक्ट करो। क्या करो, क्यू बाई एम इस तरह से सेलेक्ट करो कि F E is equal to F G हो जाए, क्या करना है देखो ध्यान से, F E is equal to F G हो जाए तो इसके लिए आप करोगे क्या, सिंपल इसकी वैल्यू के क्यू वन क्यू टू, अब आइडेंटिकल है तो K Q square, K Q square by R square, इसकी वैल्यू किसके बराबर हो जाए, G M square by R square के, कोई दिक्कत, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्यू बाई एम का जो आंसर आएगा, इसको मैं यहाँ कर रहा हूँ, ठीक है ना, तो Q square by M square is equal to G by K, G by K, तो क्यू बाई एम की वैल्यू कहाँ से, यहाँ से कितनी आ जाएगी, अंडर रूट जी बाई के, यही आंसर है। अब यहाँ पे आप जी की वैल्यू रख दो, वही one point, sorry, six point seven into ten to power minus eleven, और आप यहाँ पे के की value nine into ten to power nine metre, sorry, newton metre square पर coulomb square, sorry newton जो भी था, ठीक है ना, ध्यान नहीं आ रहा, न्यूटन कूलम स्क्वायर पर मीटर स्क्वायर, ठीक। तो आ, ये आपका हो गया फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में आपने एक ये रेशियो निकालना था, एक ये रेशियो निकालना था और एक क्यू बाई एम की जो वैल्यू निकालनी थी। हम लोग थोड़ा सा धीरे से आराम से शुरुआत कर रहे हैं, अब धीरे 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 हम लोग अपनी स्पीड को भी बढ़ाएंगे और क्वेश्चंस की जो संख्या होगी, एक जो वीडियो में क्वेश्चन, जो प्रश्नों का जो संख्या होगी उसको भी हम धीरे धीरे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। तो इसको आप नोट कर लें जो भी समझ आ रहा हो इसमें, और इसके जो आंसर्स होंगे वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको, ठीक है ना। तो वहाँ से आप मिलान कर लेंगे तो आपका सही है या गलत है, ठीक है। और बता ज़रूर देना कि सही था या गलत था, ठीक है ना। जो भी आपका आंसर है ना वो लिंक आपको कमेंट सेक्शन में लिख देना जाके, ठीक है ना। उतारो फटाक से। तो प्रश्न नंबर एक, क्वेश्चन नंबर एक आपको समझ आ गया होगा। तो दूसरे क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं अपन। क्वेश्चन टू आपसे बोल रहा है, अभी अच्छा थोड़ा सवाल है, देखना थोड़ा सा कैलकुलेशन अच्छी है इसमें। What would be the interaction force between two copper spheres. आपसे बोला दो कॉपर के गोले हैं आपके पास, दो कॉपर के स्फीयर हैं, ठीक है ना, एक ये एक ये, ठीक है, आइडेंटिकल है तो मान लो इसका मास एम, इसका मास एम, ठीक भाई, दोनों एक ग्राम के हैं तो एम की वैल्यू आपको दी गई वन ग्राम, चलो लिख लो वन ग्राम, ठीक भाई। अब आपसे बोल रहा है कि ये एक मीटर दूरी पर रखे हुए हैं, कितनी दूरी पर, वन मीटर दूरी पर रखे हुए हैं। If the total electronic charge in them differed from total charge of nuclei by one percent, क्या बोल रहा है कि अगर उनमें उनका जो चार्ज है, इन स्फीयर्स पे जो चार्ज है वो उनके न्यूक्लियस का जो टोटल चार्ज है उसका वन परसेंट हो। इसका आप टोटल चार्ज निकालें, समझ आ रहे हैं ना, इसके चार्ज का वन परसेंट, इसके न्यूक्लियस का जो चार्ज है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल न्यूक्लियस का चार्ज तो हमें पता हो। आपसे पूछ क्या रहा है कि इंटरेक्शन फोर्स दोनों के पीछे पूछ रहा है, तो उसके लिए आप क्यों पता होना चाहिए चार्ज। तो चार्ज निकालने के लिए अपन क्या करेंगे, देखो ध्यान से, फर्स्ट ऑफ ऑल इस पे हम तो निकालते हैं कि इसमें टोटल न्यूक्लियॉन कितने हैं, ठीक है ना, सॉरी जो टोटल प्रोटॉन है वो कितने हैं। तो देखो ध्यान से, एक बात हम जानते हैं कि जो नंबर ऑफ मोल्स होते हैं, नंबर ऑफ मोल्स हम किस तरह से निकालते हैं, M naught by capital M, जो आपका ग्राम में मास दिया गया है और अपान मोलर मास, ये होता है इसका फार्मूला। तो one gram upon molar mass कितना होता है इसका, सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव के आसपास होता है, सिक्सटी थ्री पॉइंट हाँ फाइव के आसपास होता है ऑलमोस्ट। तो सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव ये आ गया नंबर ऑफ मोल्स। यहाँ तक कोई दिक्कत, थोड़ा सा केमिस्ट्री वाला लगता है ना नंबर ऑफ मोल्स, तो नंबर ऑफ मोल्स आ गया। अब हम क्या करेंगे, अगर इतने नंबर ऑफ मोल्स हैं तो एक मोल में जो नंबर ऑफ एटम्स होते हैं वो कितने होते हैं, नंबर ऑफ एटम्स क्या एवोगैड्रो नंबर से हम लोग मल्टीप्लाई करा देते हैं, यानी small n number of moles into Avogadro number capital N, ठीक है, करा दो मल्टीप्लाई, क्या आ जाएगा one by six three point five, six three point five into N, N की वैल्यू कितनी है हमारे पास, एवोगैड्रो नंबर कितना होता है six point zero two three into ten to power twenty three. ये आ गया कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं। अब हर एटम के पास अपना न्यूक्लियस होता है, ठीक है ना, तो अब उसमें से चार्ज कितना होगा, या बोल सकते हैं देखो ये आपके पास एक स्फीयर था, ठीक है, हमें पता चल गया कि इस पूरे स्फीयर में इतने पूरे पूरे पार्टिकल्स हैं, सॉरी इतने पूरे पूरे एटम्स हैं। अब एक एटम में क्या होता है, एक एटम में हमारे पास कॉपर के एक एटम में 29 प्रोटॉन होते हैं, कितने होते हैं 29 प्रोटॉन। तो टोटल नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने आ जाएंगे, टोटल नंबर ऑफ प्रोटॉन या बोल सकते हैं टोटल चार्ज कितना आ जाएगा, हम डायरेक्ट निकालते हैं अब टोटल चार्ज, टोटल चार्ज जो न्यूक्लियस का है, ऑफ न्यूक्लियस क्या आ जाएगा, दिस नंबर यानी six point zero two three into ten to power twenty three upon sixty three point five, ठीक है, ये हमारे पास नंबर ऑफ एटम्स थे। अब एक एटम में कितने प्रोटॉन, 29 प्रोटॉन है, और एक प्रोटॉन पे चार्ज कितना, वही one point six into ten to power minus nineteen, one point six ten to power minus nineteen, दिख रहा है ना वहां से, इधर लिखा हुआ है twenty nine into one point six into ten to power minus nineteen coulomb, यानी हमने जो नंबर ऑफ एटम थे उसमें से नंबर ऑफ प्रोटॉन का मल्टीप्लाई कराया, अब टोटल नंबर ऑफ प्रोटॉन बन गए। अब एक प्रोटॉन का चार्ज लिख दिया, उसमें टोटल चार्ज निकल आया हमारे पास। अब इस चार्ज का वन परसेंट यानी दिस नंबर, दिस नंबर का वन परसेंट, तो इसका वन परसेंट निकालने के लिए क्या करेंगे, इधर कर रहा हूँ, ठीक है, इंटू वन बटा सौ into one upon hundred, one percent कैसे निकालते हो, इसका वन अपॉन हंड्रेड, तो ये क्वांटिटी निकल के आई आपके पास, बात क्लियर है। तो ये क्वांटिटी आप कैलकुलेट करोगे कितनी आ रही है, ठीक है ना। तो ये आपके पास आ गया चार्ज, टोटल चार्ज, क्यू की वैल्यू आ गई। अब क्यू की वैल्यू जब आपके पास आ गई, देखो यहाँ पे मैं उस तरह का वीडियो नहीं बना रहा हूँ कि आपको एक एक जो आंसर बाय आंसर आपको रटा दूँ, ठीक है ना, मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ और आप इसका जो सॉल्यूशन है वो खुद करें, कैलकुलेशन खुद करो, ठीक है ना। गणित अगर खुद नहीं करोगे तो फिर कैसे काम चलेगा, ठीक है ना। मैं आपको Physics सिखाऊंगा, गणित आपको खुद करनी पड़ेगी। तो क्यू आपने निकाल लिया, अब क्यू जब निकाल लिया है तो फोर्स ऑफ इंटरेक्शन हमें निकालना था, तो आंसर क्या हो जाएगा, K Q square by R square. K की वैल्यू कितनी है, nine into ten to power nine, sorry sorry nine, हाँ nine ten to power nine into Q square. ये वैल्यू आप कैलकुलेट करोगे, ये वैल्यू आप कैलकुलेट करोगे अपॉन ये क्यू का स्क्वायर आप रखोगे इस वैल्यू को कैलकुलेट करके, अपॉन आर कितना है, वन का स्क्वायर। कोई दिक्कत है यहाँ तक? तो ये आ जाएगा फोर्स ऑफ इंटरेक्शन। और जहां तक मुझे याद है ये आपका लगभग लगभग two into ten to power five newton के आसपास आएगा कैलकुलेट होके। कैलकुलेट आप खुद करो, ठीक है, वही बात बार बार बुलवा रहे हो, ठीक है ना। कैलकुलेट अगर खुद करोगे तो आपका हाथ चलेगा, और जितना हाथ सवाल में चलेगा ना उतना सवाल लोग पूछते हैं ना कि जो क्वेश्चन न्यूमेरिकल पोर्शन होता है वो स्ट्रॉन्ग किस तरह से करें, तो जितना आपका हाथ चलेगा न्यूमेरिकल्स में उतना ज़्यादा न्यूमेरिकल पोर्शन स्ट्रॉन्ग होगा। जितना आप कैलकुलेशन करोगे उतना खुद से कॉन्फिडेंस आएगा। कॉन्सेप्ट में सिखा रहा हूँ, कैलकुलेशन खुद करो, ठीक है। तो ऑलमोस्ट इसके आसपास आंसर है 1.6 या 1.9 के आसपास आंसर है, ऑलमोस्ट 2 के आसपास आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। जो एग्जैक्ट आंसर होगा मैं आपको डिस्क्रिप्शन में तो दे रहा हूँ, ठीक है। तो इसको आप यहाँ से देख लें। कोई दिक्कत, कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर जाके पूछें। ये इस क्लास को अपन थोड़ा धीरे धीरे शुरुआत करिए, धीरे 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 क्यों करिए, ताकि एक बार रिदम बन जाए, ठीक है ना। और जैसे जैसे आपका रिदम बन जाएगा इसमें मैं खुद तेज कर दूंगा, कोई दिक्कत। तो आप करोगे क्या, सवाल को नोट करो, ठीक है। आई होप आज के जो दोनों सवाल हैं उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। फिर भी अगर कोई दिक्कत है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आप, आप मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करके वहाँ मुझे बता सकते हैं, फॉलो करो या ना करो उससे मैटर नहीं करता, आप जाके वहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। मेरी यूज़र आईडी आपको नीचे दिख रही होगी, आप जाके मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप प्रॉब्लम तो नहीं होगी। अब करना क्या है, इस वीडियो को शेयर कर देना है, ठीक है ना। जितने भी आपके दोस्त हैं, जो भी Physics के लवर्स हैं एक तरह से, जो भी Physics की प्रोफेशन, आप किसी देखो ये कोई जो कोर्स है या जो ये वीडियो सीरीज है ये किसी पर्टिकुलर एग्जाम के लिए तो है नहीं, ये पर्टिकुलर बुक को अपन सॉल्व कर रहे हैं, तो आप शेयर कर दें इस वीडियो को, जितने ज़्यादा से ज़्यादा Physics स्टूडेंट्स हैं उनके साथ शेयर कर दें। और Irodov तो एक चिरपरिचित बुक है आप सबके लिए, ठीक है ना, तो आप शेयर जरूर कर दें इस वीडियो को, ठीक है। चलो लाइक नहीं किया हो तो अपना जो मर्जी है वो करो, लाइक करो, डिसलाइक करो, ठीक है, वो आपकी मर्जी है, ठीक है ना। लाल वाला बटन मन हो तो दबा देना। तो चलो अब मिलते हैं अगले वीडियो में। आज दो प्रश्नों से शुरुआत कर ली, अब धीरे धीरे हम लोग जो प्रश्न है उनमें आगे बढ़ेंगे और जो अच्छे क्वेश्चन हैं उन पर भी पहुंच जाएंगे धीरे धीरे, ठीक है ना। तो चलो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye.